नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज 28 अक्टूबर, दिन शनिवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। प्रदेश में तीन नई सेवाओं की ऑनलाइन हुई शुरुआत। भारत में साल का आखिरी चंद्र ग्रहण आज, SharadPurnima भी आज। सीबीएसई ने नौवीं ग्यारहवीं के लिए रजिस्ट्रेशन की तारीख बढ़ाई। बिहार में ड्यूटी से गायब 2000 टीचरों के वेतन में कटौती, 22 सस्पेंड। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीतने के बाद घर पहुंचे पंकज त्रिपाठी। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। NaBFID में छप्पन पदों पर निकली भर्ती। National bank for financing infrastructure एवं डेवलपमेंट यानी कि NaBFID के द्वारा ऑफिसर के छप्पन पदों पर भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह NaBFID की आधिकारिक वेबसाइट www.nabfid.org पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 13 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके अलावा एप्लीकेशन प्रिंट करने की अंतिम तारीख 28 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो विभिन्न पदों के लिए विभिन्न योग्यता निर्धारित की गई है। ऐसे में इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी किए गए अधिसूचना को एक बार जरूर देख लें। प्रदेश में तीन नई सेवाओं की ऑनलाइन हुई शुरुआत। बीते दिन राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री आलोक मेहता के द्वारा राज्य में तीन सेवाओं की शुरुआत की गई और यह दावा किया गया कि इससे रैयतों की समस्या का कम समय में निदान होगा। बता दें कि जिन तीन नई सेवाओं की शुरुआत की गई है उसमें अब दाखिल खारिज, पुनरीक्षण एवं जमाबंदी रद्द करने से जुड़े वाद ऑनलाइन दायर किए जाएंगे। इसके अलावा जमाबंदी में बदलाव की सूचना रैयत को एसएमएस के माध्यम से मिल जाएगी और दाखिल खारिज वाद के विरुद्ध ऑनलाइन आपत्तियां भी दर्ज होंगी। मालूम हो कि अब तक दाखिल खारिज, पुनरीक्षण एवं जमाबंदी रद्द करने से जुड़े वाद ऑफलाइन ही दर्ज किए जाते थे। वहीं इस दौरान मंत्री के द्वारा बताया गया कि जमाबंदी में बदलाव की सूचना एसएमएस के माध्यम से पाने के लिए विभागीय पोर्टल पर पंजीयन कराना होगा। वहीं अब तक दाखिल खारिज वाद के विरुद्ध ऑनलाइन आपत्तियां दर्ज कराने की व्यवस्था नहीं थी, जो अब दे दी गई है। भारत में साल का आखिरी चंद्र ग्रहण आज, SharadPurnima भी आज। आज यानी कि शनिवार को भारत में साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने वाला है। बता दें कि इस चंद्र ग्रहण की शुरुआत 28 अक्टूबर को रात में एक बजकर पांच मिनट पर होगी, जो कि रात दो बजकर चौबीस मिनट तक रहेगी। मालूम हो कि यह चंद्र ग्रहण आंशिक होगा। ऐसे में भारत में यह चंद्र ग्रहण दिल्ली, जयपुर, जम्मू, कोल्हापुर, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई, नागपुर, patna, रायपुर, राजकोट, रांची, शिमला, सिलचर, उदयपुर, उज्जैन, बड़ोदरा, वाराणसी, प्रयागराज, चेन्नई, हरिद्वार, मथुरा, हिसार, बरेली, कानपुर, आगरा, रेवाड़ी, अजमेर, अहमदाबाद, अमृतसर, बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, देहरादून समेत अन्य शहरों में देखा जा सकेगा। वहीं भारत के अलावा यह चंद्रग्रहण पाकिस्तान, नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, भूटान समेत कई देशों में देखा जाएगा। बता दें कि आज के बाद अगला आंशिक चंद्रग्रहण 17 सितंबर 24 को लगने वाला है। इसके साथ ही आज SharadPurnima भी मनाया जाएगा, जो भारत के विभिन्न भागों में खास महत्व रखता है। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे संप्रदा सिंह के बारे में। संप्रदा सिंह एक भारतीय व्यवसायी थे जो अल्केम लेबोरेटरीज के संस्थापक और अध्यक्ष थे, जो भारत में फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशन और न्यूट्रास्यूटिकल्स का विकास, निर्माण और विपणन करते हैं। इसका परिचालन यूरोप, अफ्रीका, एशिया, प्रशांत, दक्षिण अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत में है। बता दें कि उन्नीस सौ तिरपन में उन्होंने पीएमसीएच patna के पास एक छोटी दवा की दुकान शुरू की। मगध फार्मा के बैनर तले दवा वितरण व्यवसाय का और विस्तार किया। उन्होंने 1973 में अपने छोटे भाई वासुदेव नारायण सिंह के साथ अल्केम लेबोरेटरीज लिमिटेड की स्थापना की और इसके अध्यक्ष के रूप में कार्य किया। मालूम हो कि 2009 में सत्य ब्रह्मा द्वारा स्थापित pharmaceutical leadership summit and awards ने अल्केम को एक शीर्ष भारतीय फार्मा कंपनी के रूप में स्थापित करने के लिए संप्रदा सिंह को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया। 2017 में संप्रदा सिंह को Ernst and Young health care and life sciences में एंटरप्रेन्योर ऑफ the year का पुरस्कार मिला। 2017 में फोर्ब्स इंडिया के अमीरों की सूची में संप्रदा सिंह को भारत के तिरालीसवें सबसे अमीर आदमी के रूप में स्थान दिया गया था। 2018 में संप्रदा सिंह भारत के सबसे अमीर बिहारी थे। बिहार में ड्यूटी से गायब 2000 टीचरों के वेतन में कटौती, 22 सस्पेंड। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के निर्देश पर विभाग की ओर से निरीक्षण के दौरान ड्यूटी से गायब मिले 2081 शिक्षकों के वेतन में कटौती कर दी गई है। इसके साथ ही 590 और शिक्षकों के वेतन कटौती की अनुशंसा भी भेजी गई है, जबकि 22 शिक्षकों विभिन्न शिक्षण उल्लंघनों के लिए पहले ही निलंबित कर दिए गए हैं और उनचास के खिलाफ निलंबन की सिफारिश की गई है। इस संबंध में टीईटी प्राथमिक शिक्षक संघ के संयोजक राजेश सिंह के द्वारा कहा गया है कि हम शिक्षा विभाग द्वारा शिक्षकों के खिलाफ शुरू की गई वेतन कटौती, निलंबन और बर्खास्तगी सहित सभी कार्रवाइयों को तत्काल वापस लेने की मांग कर रहे हैं। इसके अलावा अगर सरकार की ओर से दीपावली तक हमारी मांगों को पूरा नहीं किया जाता है तो शिक्षक संघ इसके खिलाफ करो या मरो आंदोलन शुरू करेगी। हाईकोर्ट पहुंचे बीपीएससी शिक्षक कैंडिडेट। बिहार में शिक्षक अभ्यर्थी बहाली परीक्षा के रिजल्ट को लेकर विवाद बढ़ता जा रहा है। बता दें कि बीते दिन राज्य के विभिन्न जिलों से दर्जनों अभ्यर्थी patna High Court पहुंचे और कहा कि उन्हें बिहार लोक सेवा आयोग या शिक्षा विभाग पर भरोसा नहीं है। इस दौरान एक शिक्षक अभ्यर्थी विकी कुमार के द्वारा बताया गया कि महिलाओं की सीट पर महिलाओं की नियुक्ति तो हुई, लेकिन पुरुषों की सीट पर बिना नॉर्मलाइजेशन के महिलाओं की नियुक्ति हो गई है। उन्होंने कहा कि पुरुष अभ्यर्थियों के साथ हकमारी की गई है। हमने बीपीएससी को लेकर इसके मेल भी किया था, लेकिन अब थक हार कर न्यायालय की शरण में पहुंचे हैं। अब उन्हें शिक्षा विभाग और बिहार लोक सेवा आयोग पर कोई भरोसा नहीं रहा है। अब उन्हें सिर्फ न्यायालय से उम्मीद है।
बिहार में एनसीसीएफ बेच रहा सस्ता प्याज। अगर आप भी प्याज की कीमत से परेशान हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बीते दिन बिहार में भारतीय राष्ट्रीय उपभोक्ता सहकारी संघ यानी कि एनसीसीएफ के द्वारा सस्ते में प्याज बेचने की शुरुआत कर दी गई है। बता दें कि एनसीसीएफ के द्वारा पच्चीस रुपए किलो प्याज बेची जा रही है। इसकी वैन patna की गलियों में घूमेंगी, जहां से लोग सस्ती प्याज खरीद सकते हैं। इस बारे में एनसीसीएफ की patna शाखा के प्रबंधक राजेश कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि बिहार की राजधानी patna के बाद राज्य के अन्य शहरों में भी जल्द ही इसकी शुरुआत की जाएगी। उन्होंने बताया कि muzaffarpur और दरभंगा में सोमवार से संघ के मोबाइल वैन के जरिए पच्चीस रुपए किलो प्याज बेचने शुरू कर दिए जाएंगे। वहीं इसके बाद आरा व अन्य शहरों में भी इसकी सेवा शुरू की जाएगी। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार मिलने के बाद घर पहुंचे पंकज त्रिपाठी। बिहार के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता पंकज त्रिपाठी मिमी फिल्म के लिए बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर के लिए राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार मिलने के बाद अपने घर गोपालगंज पहुंचे हैं। बता दें कि वह गोपालगंज बीते दिन यानी कि 27 अक्टूबर को पहुंचे, जहां उन्होंने अपने परिवार वालों और करीबियों से मुलाकात की और वापस मुंबई के लिए रवाना हो गए। वहीं घर पहुंचने के बाद पंकज त्रिपाठी के द्वारा कहा गया कि राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार मिलने के बाद पहली बार घर आए हैं ताकि परिवार के साथ अपनी खुशी साझा कर सके। उन्होंने अपनी आने वाली फिल्म को लेकर कहा कि अभी कड़क सिंह और अटल जी की बायोपिक आएगी। इसके साथ उन्होंने चर्चित वेब सीरीज मिर्जापुर के सीजन तीन को लेकर कहा कि रिलीज का डेट प्लेटफॉर्म बताएगा, हमने डबिंग पूरा कर लिया है। जीएसटीआर एक फाइल नहीं करवाना पड़ेगा महंगा। अगर आप भी उन लोगों में हैं जिन्होंने अब तक जीएसटीआर एक दाखिल नहीं किया है तो जल्द से जल्द अपने इस काम को पूरा कर ले। दरअसल मगध प्रमंडल के विभिन्न जिलों के ऐसे सात हजार चार सौ इक्कीस व्यवसायियों को चिन्हित किया गया है जिनके द्वारा नियत समय पर जीएसटीआर एक दाखिल नहीं किया गया। बता दें कि आंकड़ा वाणिज्य कर विभाग के मंत्री व राज्य कर युक्त सह सचिव द्वारा इस महीने किए गए समीक्षात्मक बैठक में निकलकर सामने आई है। बता दें कि इन करदाताओं के ऊपर सख्त कार्रवाई के निर्देश दिए गए हैं। कार्रवाई के तहत करदाताओं के ऊपर जुर्माना के साथ साथ आवश्यकता अनुसार व्यावसायिक प्रतिष्ठानों के निरीक्षण की कार्रवाई भी की जा सकती है। इस संबंध में जानकारी देते हुए राज्य कर अपर आयुक्त के के सिन्हा के द्वारा बताया गया कि जिन करदाताओं के द्वारा जीएसटीआर एक समय पर दाखिल नहीं किया जाएगा उनके खिलाफ बिहार माल एवं सेवा कर अधिनियम 2017 के धारा सैंतालीस के अंतर्गत जुर्माना के साथ साथ आवश्यकता अनुसार व्यावसायिक प्रतिष्ठानों के निरीक्षण की कार्रवाई भी की जा सकती है। सूबे के 45 प्रतिशत उत्क्रमित उच्च माध्यमिक स्कूलों में बेंच डेस्क की कमी होगी दूर। राज्य के 45 प्रतिशत उत्क्रमित उच्च माध्यमिक स्कूल ऐसे हैं जहां बेंच और डेस्क की कमी है। ऐसे में इस कमी को दूर करने के लिए बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा सभी जिला शिक्षा कार्यालय को एक पत्र लिखा गया है। बता दें कि इस पत्र के माध्यम से विभाग की तरफ से सभी उत्क्रमित विद्यालयों को एक फॉर्मेट भेजा गया है। ऐसे में इस फॉर्मेट के आधार पर ही स्कूलों से छात्रों की संख्या के अनुसार बेंच डेस्क की जानकारी मांगी गई है। इसके अलावा इन स्कूलों में शिक्षक और प्राचार्य के बैठने के लिए भी कुर्सी दी जाएगी और साथ ही स्कूलों को कुर्सी और अलमीरा भी दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस कार्य को करने के लिए विभाग के द्वारा स्कूलों को 30 अक्टूबर तक का समय दिया गया है। ऐसे में 30 अक्टूबर तक विद्यालयों को सामान की सूची विभाग को भेज देनी है। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे जगदीशपुर किला के बारे में। जगदीशपुर किला बिहार के भोजपुर जिले में स्थित है। किला प्राचीन होने के साथ साथ ऐतिहासिक भी है और इसे प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी बाबू वीर कुंवर सिंह का निवास स्थान माना जाता है। यह एक दो मंजिला विशाल इमारत है और सामने की ओर दो बड़े टैंक हैं। मुख्य भवन के सामने बाबू वीर कुंवर सिंह की एक बड़ी मूर्ति स्थापित है। इस किले का परिसर विशाल है और निश्चित रूप से आरा भोजपुर का दर्शनीय स्थल है। किले के अंदर और आसपास कुंवर सिंह के जमाने की स्मृतियों को सहेजा गया है। पास में ही युद्ध के दौरान इस्तेमाल में लाए गए शस्त्रों और पुरातात्विक सामग्रियों को सहेजने के लिए एक संग्रहालय बना है। साथ ही आरा हाउस और कुंवर सिंह पार्क दिलकश नजारा प्रस्तुत करता है। संग्रहालय में सत्रहवीं शताब्दी के सिक्के और शस्त्र तो हैं ही, जगदीशपुर के सैनिकों के कवच, वस्त्र और मॉडल के रूप में तोप भी रखे गए हैं। शिक्षक भर्ती में अनियमितता और धांधली पर बीपीएससी चेयरमैन की सफाई। बीपीएससी के द्वारा आयोजित शिक्षक भर्ती में अनियमितता और धांधली की शिकायतों के बीच बीते दिन बीपीएससी के चेयरमैन अतुल प्रसाद के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर कहा गया है कि हमें कुछ शिकायतें मिली हैं कि कट ऑफ से अधिक अंक होने के बावजूद टीआरई उम्मीदवारों का चयन नहीं किया गया है। जांच करने का पर पता चला कि वे बीएड धारक पीआरटी अभ्यर्थी थे। ऐसे शिकायतकर्ताओं को झूठ फैलाने का परिणाम भुगतना पड़ सकता है। कुछ टीआरई ग्यारह बारह उम्मीदवारों ने उनके अच्छे प्रदर्शन के बावजूद बहुत खराब अंक मिलने की शिकायत की है। ऐसे उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे जांच लें कि उन्होंने ओएमआर में सही विषय संयोजन चुना है या नहीं। इसके साथ ही बीपीएससी के द्वारा भी नोटिस जारी कर अभ्यर्थी को यह जानकारी दी गई है कि कट ऑफ मार्क्स जारी होने और मार्कशीट जारी होने पर कोई शिकायत है तो अभ्यर्थी अपनी शिकायत परीक्षा नियंत्रक को भेजे। क्यूआर कोड स्कैन करना आपको पड़ सकता है महंगा। अगर आप भी उन लोगों में हैं जो क्यूआर कोड स्कैन करते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि साइबर सिक्योरिटी के अनुसार लोगों को ठगने के लिए स्कैमर्स के द्वारा ईमेल पर और अन्य तरीकों से क्यूआर कोड भेजकर ठगी को अंजाम देने का काम किया जा रहा। दरअसल ये क्यूआर कोड फिशिंग लिंक और स्कैम पेज से इनकोडेड होते हैं। ऐसे में जैसे ही किसी के द्वारा इस क्यूआर कोड को स्कैन किया जाता है और पासवर्ड एंटर किया जाता है तो वह ठगी का शिकार हो जाता है। मालूम हो कि लोगों को फंसाने के लिए स्कैमर्स क्यूआर कोड दुकानों और दूसरी जगह पर भी चिपका रहे हैं। इसको लेकर एफबीआई की ओर से कुछ वक्त पहले वार्निंग भी जारी की गई थी। ऐसे में अगर आप इस स्कैम से बचना चाहते हैं तो इसके लिए आपको सबसे ज्यादा सतर्क रहने की जरूरत है और साथ ही कुछ बातों का ध्यान रखना भी बेहद जरूरी है, जिसके तहत क्यूआर कोड के साथ आने वाले ईमेल आपका पहला संकेत होते हैं। ऐसे में किसी भी ईमेल पर विश्वास करने से पहले सही तरीके से उसकी जांच पड़ताल कर ले। इसके अलावा किसी भी क्यूआर कोड को स्कैन करने में जल्दबाजी न करें और साथ ही फ्री गिफ्ट कार्ड को लेकर भी थोड़ा सचेत रहें। राजेंद्र सेतु के समानांतर सिक्स लेन पुल निर्माण का रास्ता साफ। मोकामा के राजेंद्र सेतु के समानांतर बन रहे औंटा सिमरिया छह लेन पुल के निर्माण को लेकर सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के समक्ष हुए प्रेजेंटेशन में यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि इसका निर्माण कार्य अगले वर्ष अक्टूबर तक पूरा हो जाएगा। बता दें कि इस पुल का निर्माण वर्ष 2022 में फरवरी महीने में ही पूरा किया जाना था, लेकिन मालूम हो कि अब तक इस पुल का पैंसठ दशमलव एक एक प्रतिशत निर्माण कार्य ही पूरा हो चुका है। ऐसे में बाकी बचे शेष कार्य अगले वर्ष अक्टूबर तक पूरे हो जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस पुल की कुल लंबाई आठ दशमलव एक पाँच शून्य किलोमीटर है, जिसमें से अब तक मात्र तीन दशमलव शून्य आठ किलोमीटर पुल का निर्माण कार्य ही पूरा हो सका है, जिसमें अप्रोच रोड शामिल नहीं है। मालूम हो कि इस पुल का निर्माण कार्य रेलवे के साथ तकनीकी पेच की वजह से रुका हुआ था, जिसे अब संशोधित कर दिया गया है। वहीं इस पुल की लागत एक हजार एक सौ इकसठ करोड़ रुपए है। पछुआ हवा के कारण तापमान में आई कमी। बिहार में मौसम का मिजाज दिन प्रतिदिन बदल रहा है। बदलते हालात के बीच में अब लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इन दिनों प्रदेश के ज्यादातर जिलों में सुबह और शाम लोगों को ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इन दिनों पछुआ हवा के प्रवाह के कारण मौसम में तेजी से बदलाव देखने को मिल रहा। हालांकि दोपहर में तेज धूप देखने को मिल रही है। इन दिनों न्यूनतम तापमान 18 से 20 तक पहुंच गया है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार पछुआ और उत्तर पछुआ का प्रवाह बना हुआ है, जिसके चलते लोगों को सुबह और शाम में हल्की हल्की ठंड का एहसास हो रहा। राजधानी patna और उसके आसपास के जिलों में 9 से 10 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने की संभावना जताई गई है। मौसम के जानकारों की माने तो प्रदेश में 30 अक्टूबर तक अधिकतम तापमान 28 से 30 डिग्री तक रहने का अनुमान लगाया गया है। वहीं हिमालय की तलहटी वाले इलाकों के कुछ स्थानों में सुबह के समय हल्के स्तर का कुहासा छाए रहने का पूर्वानुमान लगाया गया है। मौसम में अगले पांच दिनों तक कोई खास बदलाव की संभावना नहीं जताई गई है। इसरो ने लैंडर विक्रम के बारे में दी जानकारी। 23 अगस्त 2023 को चंद्रयान 3 के विक्रम और लैंडर चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग करके इतिहास बना चुके हैं। वहीं अब इसरो यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा विक्रम लैंडर को लेकर एक जानकारी दी गई है। बता दें कि इसरो के द्वारा यह जानकारी एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर दी गई है। इसरो ने ट्वीट कर लिखा है कि चंद्रयान 3 परिणाम 23 अगस्त 2023 को नीचे उतरते ही चंद्रयान 3 लैंडर मॉड्यूल ने चंद्र सामग्री का एक शानदार इजेक्टा हेलो उत्पन्न किया। एनआरएससी इसरो के वैज्ञानिकों का अनुमान है कि लगभग दो दशमलव शून्य छह टन चंद्र एपीरेगोलिथ को लैंडिंग स्थल के आसपास एक सौ आठ दशमलव चार वर्ग मीटर के क्षेत्र में बाहर निकाला गया और विस्थापित किया गया। Singh S Chauhan P Roy P et al O H R C imagery का उपयोग करके चंद्रयान तीन विक्रम लैंडर के आसपास चंद्रमा की सतह पर इजेक्टा हेलो की विशेषता। J Indian social remote sense. CBSE ने नौवीं ग्यारहवीं के लिए रजिस्ट्रेशन की तारीख बढ़ाई। Central board of secondary education यानी कि सीबीएसई के द्वारा कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं के रजिस्ट्रेशन के लिए तारीख को बढ़ा दी गई है। ऐसे में अब छात्र 10 नवंबर 2023 तक अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरकर जमा कर सकते हैं। बता दें कि इसको लेकर सीबीएसई के द्वारा अपने official website cbse.gov.in पर जाकर नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसके अनुसार लेट फीस के साथ 11 नवंबर से 18 नवंबर 2023 तक डाटा को सबमिट किया जा सकता है। मालूम हो कि पहले रजिस्ट्रेशन करने की अंतिम तारीख सीबीएसई बोर्ड के द्वारा 25 अक्टूबर 2023 तक निर्धारित की गई थी, जिसे अब बढ़ाकर 10 नवंबर 2023 तक कर दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं के परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन फॉर्म सीबीएसई के परीक्षा संगम पोर्टल पर अपलोड जाकर आवेदन करना होगा। मालूम हो कि जिन छात्रों के द्वारा यह रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा जाएगा वही छात्र 2024 में होने वाले दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा में शामिल हो सकेंगे। प्रकाश झा बना रहे लालू यादव की बायोपिक। हमने कई राजनेताओं की जीवनी पर बनी फिल्म देखी है। वहीं अब मीडिया में यह खबर चल रही है कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की जीवनी पर भी एक फिल्म बनने जा रही है। बता दें कि इस फिल्म का निर्माण मशहूर फिल्म निर्देशक प्रकाश झा के द्वारा किया जा रहा। वहीं इस फिल्म के फाइनेंस का इंतजाम बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा किया जा रहा है। चल रही खबरों के अनुसार यह फिल्म 2025 से पहले रिलीज कर दी जाएगी। बता दें कि इस खबर को लेकर Bihari news की ओर से कोई दावा नहीं किया जा सकता। वहीं इस फिल्म के निर्माण को लेकर निर्देशक प्रकाश झा और लालू परिवार के द्वारा भी कोई पुष्टि नहीं की गई है। देवी दुर्गा के अपमान पर गिरिराज ने लालू नीतीश को चेताया। राजद विधायक फतेह बहादुर सिंह के द्वारा हिंदू देवी देवताओं को लेकर दिए गए टिप्पणी कि जिस समय देश गुलाम हुआ उस समय मां दुर्गा कहाँ थी, उन्होंने ब्रिटिशों का संहार क्यों नहीं किया, क्यों भारत इतने सालों तक गुलाम रहा। उन्होंने एक पुस्तक का हवाला देते हुए कहा कि जब मां दुर्गा ने धरती पर कदम रखा तो तीनों लोक हिलने लगा। तीनों लोक में केवल भारत ही आता है क्या, या पूरा विश्व आता है? अगर दुर्गा देवी होती और इनका अवतार हुआ रहता तो केवल भारत में क्यों, पूरे विश्व में क्यों नहीं हुआ? जब मां दुर्गा का इतिहास नहीं है तो लोग इतना खर्च क्यों करते हैं? वहीं अब उनके इस बयान पर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह के द्वारा राजद और जेडीयू को निशाने पर लेते हुए उन पर जमकर हमला बोला गया है। उन्होंने कहा कि रामायण ग्रंथ को और दुर्गा की उपासना करने वालों का अपमान दुर्भाग्यपूर्ण है। ये लोग हिंदुओं के खिलाफ ऐसा बोल रहे हैं क्योंकि ये कमजोर आदमी हैं। राजद नेता ऐसी बातें कभी कुरान या मुस्लिम को लेकर नहीं बोलेंगे क्योंकि उन्हें डर है कि अगर उनके खिलाफ बोला तो सिर तन से जुदा हो जाएगा।
आनंद मोहन के गांव पहुंचे सीएम नीतीश और जदयू अध्यक्ष ललन सिंह। बीते दिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और जेडीयू अध्यक्ष ललन सिंह पूर्व सांसद आनंद मोहन के पैतृक गांव saharsa के पंचगछिया पहुंचे, जहां उन्होंने आनंद मोहन के दादा स्वतंत्रता सेनानी और कोशी का गांधी नाम से जाने वाले राम बहादुर सिंह एवं चाचा पद्मानंद सिंह ब्रह्मचारी की मूर्ति का अनावरण किया। इस दौरान वहां जेडीयू अध्यक्ष ललन सिंह, आनंद मोहन की पत्नी लवली आनंद, बेटे तथा राजद विधायक चेतन आनंद मौजूद रहे। बता दें कि मुख्यमंत्री के आगमन को लेकर सभा स्थल और आनंद मोहन के आवास स्थल को सजाया गया था। वहीं इस दौरान सीएम नीतीश के द्वारा आनंद मोहन के दादा स्वतंत्रता सेनानी राम बहादुर सिंह एवं चाचा पद्मानंद सिंह ब्रह्मचारी की मूर्ति का अनावरण करने के बाद लोगों को संबोधित भी किया गया। कामरान अकमल ने अपनी ही टीम पाकिस्तान को मैच न जीतने की दी बद्दुआ। विश्व कप 2023 में बाबर आजम की अगुवाई वाली पाकिस्तान टीम हार झेल चुकी है, जिससे कि उन्हें काफी आलोचनाओं का सामना करना पड़ रहा। अब इसी बीच पूर्व क्रिकेटर बल्लेबाज कामरान अकमल के द्वारा पाकिस्तान के एक न्यूज चैनल पर एक विशेषज्ञ के रूप में अपनी टीम पाकिस्तान को एक अनूठा सुझाव दिया गया है। उन्होंने कहा कि यदि आप पाकिस्तान क्रिकेट में सुधार करना चाहते हैं तो सबसे अच्छी बात यह होगी कि अब कोई भी मैच न जीते, तभी इनका ईगो खत्म होगा। अगर वे फॉर्म में आना शुरू कर देंगे तो वो वही बात दोहराएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब तक पाकिस्तान केवल दो मैच ही जीत सकी है। वहीं जिन तीन मैचों में टीम को हार मिली है वह भारत, ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान के साथ खेलकर मिली है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। बंगाल में ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ इक्यावन में हुई। जैन श्वेतांबर तेरापंथी सभा की स्थापना उन्नीस सौ तेरह में हुई। स्वामी विवेकानंद की शिष्या भगिनी निवेदिता का आयरलैंड में अठारह सौ सड़सठ को जन्म हुआ। प्रसिद्ध विधिवेत्ता, शिक्षा प्रेमी, रचनाकार तथा बांग्ला भाषा के प्रसिद्ध अतुल प्रसाद सेन का जन्म अठारह सौ इकहत्तर में हुआ। भारत सरकार में गृह सचिव मॉरिस गार्नियर हैलेट का जन्म अठारह सौ तिरासी में हुआ। मशहूर गीतकार तथा अपने समय के ख्याति प्राप्त शायर अनजान का जन्म उन्नीस सौ तीस में हुआ। भारतीय रिजर्व बैंक के चौबीसवें गवर्नर उर्जित पटेल का जन्म उन्नीस सौ तिरसठ में हुआ। विचारक, चिंतक और साहित्यकार डॉक्टर मनोज चतुर्वेदी का जन्म उन्नीस सौ छप्पन में हुआ। अकबर के बेटे जहांगीर का निधन सोलह सौ सत्ताईस में हुआ। विख्यात व्यंग्यकार श्रीलाल शुक्ल का निधन दो हज़ार ग्यारह में हुआ। लोकप्रिय उपन्यासकार राजेंद्र यादव का निधन दो हज़ार तेरह में हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे अभ्युदय सहकारी बैंक लिमिटेड का लाइसेंस रद्द के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे अभ्युदय सहकारी बैंक लिमिटेड का लाइसेंस रद्द के बारे में। दरअसल पीआईबी के अपने ट्वीट में लिखा है कि 25 अक्टूबर 2023 की एक प्रेस विज्ञप्ति जिसे ऑनलाइन साझा किया जा रहा में ये आरोप लगाया गया है कि आरबीआई ने अभ्युदय सहकारी बैंक लिमिटेड का लाइसेंस रद्द कर दिया है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह प्रेस विज्ञप्ति फर्जी है। आरबीआई ने ऐसी कोई प्रेस विज्ञप्ति जारी नहीं की है। अधिक जानकारी के लिए H T T P colon slash slash R B I dot O R G dot in देखें।
व्हाट्सएप चैनल के लिए कंपनी ला रही है एक और अपडेट। व्हाट्सएप चैनल में एक और अपडेट जल्द देने वाला है। कंपनी चैनल ओनर को एडमिन को जोड़ने के लिए एक ऑप्शन देने वाली है, यानी ग्रुप की तरह अब चैनल में भी अलग अलग एडमिन बनाए जा सकेंगे और एडमिन के पास ये अधिकार होगा कि वह चैनल में चीजों को पोस्ट कर पाएगा। फिलहाल व्हाट्सएप चैनल में creator text, image, video, GIF आदि शेयर कर सकते हैं। जल्द कंपनी वॉइस नोट को भी चैनल में शेयर करने का ऑप्शन क्रिएटर्स को देने वाली है। ये फीचर पहले से इंस्टाग्राम ब्रॉडकास्ट चैनल में मौजूद है। इस अपडेट की जानकारी व्हाट्सएप के डेवलपमेंट पर बनाए रखने वाले नजर वेबसाइट डब्ल्यू ए बीटा इन्फो ने शेयर की है। फिलहाल ये अपडेट एंड्रॉइड बीटा यूजर्स के लिए जारी किया गया है, जो आने वाले समय में सभी को मिल सकता है। इस फीचर की मदद से चैनल ओनर उन चुनिंदा लोगों को चैनल का एडमिन बना सकते हैं जिन्हें वह जानते या जिन पर वह भरोसा करते हैं। इस फीचर की मदद से क्रिएटर को फ्लेक्सिबिलिटी मिलेगी और चैनल पर लगातार कंटेंट पोस्ट हो पाएगा। सेंसेक्स 635 अंक उछला, निफ्टी 19,000 के पार। आखिरी कारोबारी दिन यानी कि बीते दिन घरेलू शेयर बाजार लगातार छह दिनों से जारी गिरावट के सिलसिले पर ब्रेक लगा दिया। बता दें कि बीते दिन बीएसई सेंसेक्स 635 अंक मजबूत रहा तो वहीं निफ्टी में भी 202 अंक की बढ़त दर्ज की गई। मालूम हो कि बीएसई का तीस शेयरों वाला मानक सूचकांक सेंसेक्स छह सौ चौंतीस दशमलव छह पांच अंक यानी एक दशमलव शून्य एक फीसदी की उछाल के साथ तिरसठ हजार सात सौ बिरासी दशमलव आठ शून्य अंक पर बंद हुआ। कारोबार के दौरान सेंसेक्स तिरसठ हजार नौ सौ तेरह दशमलव एक तीन की ऊंचाई तक गया और नीचे में तिरसठ हजार तीन सौ तिरानवे दशमलव तीन सात तक आया। वहीं वहीं दूसरी तरफ एनएसई का निफ्टी दो सौ दो दशमलव चार पांच अंक की बढ़त दर्ज की गई। निफ्टी दिन के अंत में उन्नीस हजार उनसठ दशमलव सात शून्य अंक पर बंद हुआ। कारोबार के दौरान निफ्टी उन्नीस हजार छिहत्तर दशमलव एक पांच की ऊंचाई तक गया और नीचे में अठारह हजार नौ सौ छब्बीस दशमलव छह पांच तक आया। बीते दिन जो पांच शेयर टॉप गेनर्स रहे उनमें Axis bank, HCL tech, SBI, Tata Motors और एनटीपीसी शामिल है। वहीं जो पांच शेयर टॉप लूजर्स रहे उनमें Asian Paints, UltraTech cement, ITC और टाटा स्टील के नाम शामिल हैं। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हालिया समाचार सुर्खियों के अनुसार अयोध्या में राम जन्मभूमि मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा निम्नलिखित में से किस तिथि को किए जाने की योजना है? ऑप्शन ए 12 जनवरी 2024, ऑप्शन बी 14 जनवरी 2024, ऑप्शन सी 18 जनवरी 2024, ऑप्शन डी 22 जनवरी 2024। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 22 जनवरी 2024। अगला सवाल, बीसीसीआई ने हाल ही में भारतीय महिला क्रिकेट टीम का मुख्य कोच निम्न में से किसे नियुक्त किया है? Option A Venkatesh Prasad, option B Paras Mhambrey, option C Amol Muzumdar, option D Robin Singh.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी अमोल मजूमदार। अगला सवाल, उत्तर से दक्षिण तक बिहार राज्य की अधिकतम लंबाई क्या है? Option A 320 kilometre, option B 344 kilometre, option C तीन सौ बासठ किलोमीटर, ऑप्शन डी तीन सौ बहत्तर किलोमीटर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 344 किलोमीटर। अगला सवाल, बिहार शरीफ में उदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? Option A Dharmapala, option B Gopal, option C Devpal, option D Mahipal प्रथम। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी गोपाल। अगला सवाल, patna में गुरु गोविंद सिंह का जन्म किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन बी ए सोलह सौ छप्पन ईस्वी, ऑप्शन बी सोलह सौ इकसठ ईस्वी, ऑप्शन सी सोलह सौ छियासठ ईस्वी, ऑप्शन डी सोलह सौ इकहत्तर ईस्वी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सोलह सौ छियासठ ईस्वी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है विकास दास, पंचम वर्मा, सभ्या झा, धीरज कुमार दास, उमेश ऋषिदेव, कस्तूरी कुमारी, गोनर शर्मा, वेद प्रकाश सिंह, ललन कुमार चंद्रवंशी, विकी कुमार, सदुल्लाह पलवी, मोहम्मद फहीम, प्रियांश कुमार, मंजू देवी, प्रहलाद कुमार, राम प्रकाश कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, त्योहारों के दौरान रेलवे की ओर से चलाई जाने वाली पूजा स्पेशल ट्रेन यात्रियों के लिए पर्याप्त है या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।